दोस्तों, किसी भी gearbox का गियर रेशियो निकालने के लिए कम से कम दो गियर आपस में जुड़े होने चाहिए। जो गियर मोटर शाफ्ट से कनेक्ट हो उसे ड्राइवर और जो गियर लोड शाफ्ट से कनेक्ट हो उसे ड्रिवन गियर कहा जाता है। तो सिंपली ड्रिवन गियर के दांतों को ड्राइवर गियर के दांतों से भाग दे दें तो गियर रेशियो निकल के आ जाएगा। For example, driver gear T one में चालीस दांते हैं और ड्रिवन गियर टी टू में अस्सी दांते हैं, तो gear ratio is equal to होता है T two divided by T one. T two यहाँ पर एट्टी है और टी वन यहाँ पर फोर्टी है। जब इन दोनों को आपस में डिवाइड करेंगे तो दो निकल के आ जाएगा, यानी कि इस गियर का gear ratio two is to one है। दोस्तों, यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।